Hello guys, सब सभी का स्वागते, फिर से एक नए वीडियो में चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं I hope आप सभी ठीक होंगे, तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं आज का वीडियो काफी informative होने वाला है, जैसा कि मेरे सभी वीडियो होते हैं इसलिए अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है, तो पहले जाके चैनल को सस्क्राइब कर लीजे, notification bell को on कर लीजे, ताकि ऐसे informative वीडियोस आपको मिलते रहें और आप चाते हो कि मैं कहीं पे भी जाओ और उसे आसानी से यूज कर पाऊं वो data, तो वो किस तरीके से यूज कर सकते हो, काफी अच्छी application है और trustable है, काफी secure वगेरा है, तो आप उस पे trust करके ये काम कर सकते हो, तो क्या होने वाली है, ये चीजे बात करेंगी इस वीडि होना चाहिए, और उसमें जो application में बताऊंगा, वो setup होनी चाहिए, वो सारी चीज मैं आपको करके बताऊंगा practical, किस तरीके से यूज होता है, किस तरीके से आप इसको आगे use कर सकते हो, और काफी जादा आपको benefit दे सकती है, ये चीज, आप अपना दिमाग लगा के भी बह store पर जाने के बाद में आपको लिखना है, chrome remote desktop, तो ये लिखने के बाद में आपको जो है, वो application मिल जाएगी, अगर नहीं मिलती है, link description में वहाँ से direct आप open कर सकते हो, आपको वहाँ पर install करना होगा, तो यहाँ पर इस तरीके से आजाओगे, तो मैंने already install कर ली है, तो यहा आप open करोगे, इस तरीके का interface आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ तक आने के बाद में आप चलता है, computer screen पर बात करते हैं, किस तरीके से इसको setup करते है, usable होने वाली है, आपको life में काफी जादा काम आने वाली है, क्योंकि इसकी मदद से आप काफी जादा काम कर सकते हो, कहीं पर भी गए, और आपके computer से कोई भी काम करना है, तो वो कर सकते हो, easy way में, जैसा आपको computer का यही काम है, तो आप हमेशा लेट, desktop वगेर, आपको तो लेके, carry करके तो नहीं चल सकते हैं, लेकिन आप mobile से कर सकते हो, कहीं out of India भी गए, वहाँ से भी यह काम कर पाओगी, easy कर रहा हूँ, कि आप वीडियो वगेरा देख लेते हो, लेकिन मेरे चैनल सस्क्राइब नहीं करते हो, अगर मैं आपको informative वीडियो आपको देता हूँ, तो प्लीज दो मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लीजे, notification bell को on कर लीजे, ताकि ऐसे informative वीडियो आपको मिलते रहें, आप को अच्छे लगते हैं, तो प्लीज कमेंट भी करें वीडियो पर लाइक जरूर करें, और अब चलते हैं, आगे और बढ़ते हैं, किस तरीके से क्या process रहने वाली है, ओकी गाइस, तो यहाँ पर मैं computer की जो steps रहने वाली है, वो बात कर लेते हैं, तो सबसे पहले आपको ज setup देखने को मिलेगा, और ये link आपको description में मिल जाएगा, वो जैसे आप click करोगे, तो यहाँ पर आ जाओगे, इस तरीके से आने के बाद में, यहाँ पर देखिए, डाउनलोड का button दिखाई देगा, तो डाउनलोड पर जैसे click करोगे, इस तरीके का pop-up open होगा, और open होने क बाद में बात करता है, कि क्या कुछ show होने वाला है, किस तरीके से install करना है, तो यहाँ पर इसको मैं बड़ा कर लेता हूँ, यहाँ पर देखिए add to chrome, तो यहाँ पर add to chrome पर click करना है, जैसे आप click करोगे, तो यहाँ एड extension पूछेगा, तो यहाँ पर इस पर कर देना है, ज जैसे ही आप डुबारा download पर click करोगे, तो यहाँ पर देखिए download हो चुका है, अब यहाँ पर आ रहा है accept and install, इस पर आपको click कर देना है, जैसे आप accept and install करोगे, तो यहाँ पर देखिए setup पर ले जाएगा, इस पर click करना है, जैसे आप click करोगे, तो यहाँ पर यह install वाली step ह तो चलिए भी इसको इंस्ट्रोल कर लेते हैं और बात करते हैं आगे क्या कुछ रहने वाला है तो यहां पर आपको पूछ रहा है चोई से नेम तो यहां पर आपको नेम चोईस कर लेना है विजेट एक रख दिया है अब आपको next पे click करना है next पे click करने के बाद में आपको यहाँ पर pin generate करना है pin कम से कम six digit का होना चाहिए तो यहाँ मैंने six digit का यहाँ पर confirm कर लिया है password और यहाँ पर start पर click करता हूँ जैसे आप start पर click करूँगा तो यहाँ पर देखिए आप password को save करना चाहते हो तो यहाँ पर save करना है नहीं तो never कर देना है जैसे आप इस तरीके से आजाओगे तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा अब चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं कि किस तरीके से आपको mobile में connect करना है या फिर other PC में कैसे connect कर सकते हो वो बात कर लेते हैं ओके तो पूरा setup करने के बाद में आपको pin वगेरा लगाने के बाद में इस तरीके से आपको दिखाए देगा आप चाहो तो इस profile को delete भी कर सकते हो, disable भी कर सकते हो, ठीक है तो आप बात कर लेते हैं कि किस तरीके से आप पूरा access कर पाओगे अपना computer mobile में तो यहाँ पर remote support पर जाना है और यहाँ पर देखिए share the screen यह वाला option है इसमें आ रहा है generate code, तो इस पर click करना है, यहाँ पर code generate होगा generate होने के बाद मैं आपको mobile screen में आप पर show कर देता हूँ तो यहाँ पर three dots पर जाना है और Sam वही step पर जाना है remote support पर और यहाँ पर देखिए पूछ रहा है access code, तो यहाँ पर computer में आपके side में दिखाए दे रहा है code यह code आपको इसको type कर देना है mobile पर, ओके तो मैंने यहाँ type कर दिया है अब आप बोलोगे कि यह मैं भी यहाँ पर ले सकता हूँ क्या code, आपका system मेरे mobile में आ जाएगा आपको दिक्कत नहीं आने वाली next time करोगे तो next नयाद generate करना पड़ेगा, तो इस तरीके से करना है अब मैं यहाँ पर connect पर क्लिक करता हूँ mobile में, ओके तो यहाँ पर connecting वाली जो process है वो आगे बढ़ रही है, तो connecting वाला जो है वो सारी चीज में आपको बताने वाला हूँ, अब देखिए, यहाँ पर पूरा दिखाई दे रहा है, कि इस email ID का बंदा है, जो आपका system access करना चाता है तो यहाँ पर अगर आप share करते हो, तो ही access होगा, नहीं तो नहीं होगा, तो यहाँ पर आपको share वाले पर करना है जैसे ही मैं share कर देता हूँ, तो यहाँ पर आप computer में देख पा रहे हो, यहाँ पर नीचा रहा है stop sharing तो आप चाहो तो stop भी कर सकते हो, आप पूरा access रहता है, आप कुछ भी कर सकते हो ऐसा नहीं है कि उसने एक बार connector लिया, तो connect ही रहेगा, मैं क्या करूँ, कैसे disconnect करना है यह सब कुछ आपको मैं साथ के साथ बताते चल रहा हूँ, अब आप आसानी से देख पा रहे हो, जैसे कि मैं mouse में, मतलब mobile में यहाँ पर touch कर रहा हूँ ऐसा नहीं है कि आप टूजी पे चला रहे हो और आपका अच्छे से move करेगा, तो आपको जो है वो अच्छे से यहाँ पर move कराने के लिए, आपको यहाँ पर मैं बता रहा हूँ तो देखें, मैं आराम से work कर रहा हूँ, कोई भी आपको folder वगेरा खोलना है, तो आप आराम से कर सकते हो, double tape पर, तो इस तरीके से आप पूरा जो computer वो access कर पाओगे, कोई file में काम करना है, वो भी कर सकते हो, सारी चीज़े आप यहाँ पर कर पाओगे, काफी अच्छे से और काफी अच्छे से आप work कर सकते हो, आप कहीं पर भी हो, all India या फिर बाहर पर भी हो, कहीं out of India हो, वहाँ से भी आप अपने computer पर काम कर पाओगे, तो काफी अच्छा तरीका है, इस तरीके से आप अपना computer access कर सकते हो, या फिर किसी के system में कोई problem आ रही हो, या किसी को आप अच्छे से उसको समझा सकते हो, जो Google वाला है, ये काफी secure है, काफी अच्छा है, trustable है, तो ये चीज आप आराम से अपनी daily life में use कर सकते हो, किसी का भी system use करने में, या फिर उसको help करने में, कोई भी presentation show करने में, ये चीज आपको काफी ज़्यादा काम आने वाली है, और अगर आप इसको use करोगे, तो आप analyze करोगे कि इसमें lake काफी कम मिलेगा, lake ना के बराबर है, जैसे कि Anidex वगेरा में, इनमें आपको काफी ज़्यादा lake देखने को मिलता है, तो काफी ज़्यादा lake देखने को मिलता है, other remote access वाली application में, तो इसमें काफी अच्छा access आप किजिए, कॉमेंट कीजिए, और ज्यादा ज्यादा इस वीडियो को शेर कीजिए, थैंकि दोस्तों, बाबाई, टेक केर, जैहिंद वंदे, मात्रम